Samsung Galaxy A55 दोस्तो यह offline market में बिकने वाला सबसे popular smartphone है जो की एक budget smartphone के अंदर आता है जो की 30,000 से 45,000 के बीचि में आता है दोस्तो यह series का यह smartphone काफी ज़्यादा popular रहता है offline market में और लोग बहुत ही ज़्यादा इसको खरीदना पसंद करते है उसे पहले मैं DJN की बात करूँ तो यहापे हमको glass bed DJN की साथ में यह phone आता है साथ में metal frame भी आता है Samsung Galaxy A55 में साथ में यहापे gorilla glass with text plus की protection देखने को मिल जाती है और इस phone का budget 214 gram है यदि मैं port so button की बात करूँ तो दोस्तो यहापे निची की side पे हमको dual microphone देखने USB type C port मिल जाता है speaker grid मिल जाता है right side में अपनको power on off button देखने को मिल जाता है और volume rocker देखने को मिल जाता है और के side में अपनको noise cancellation mic मिल जाता है और SIM card tray मिल जाती है जो कि hybrid SIM card tray है यह SIM या एक memory card या दोनों ही SIM या आप use कर सकती हो साथ पे e-SIM का भी support यह स्मार्टफोन पे अपनको देखने को मिल जाता है display की बात करूँ तो दोस्तों या पे हमको 6.6 inch का full HD plus 120 ads super amulet display देखने को मिल जाता है जिसके peak brightness 1000 needs की है और या पे HDN का certification दिया गया है Netflix वगरा पाराम से HD में content का मज़ा उठा सकते हो और Gorilla Glass with test plus की protection भी आपे देखने को मिल जाती है प्रोसेसर की बात करूँ तो या पे एक जिनोक्स का 1480 प्रोसेसर देखने को मिल जाता है जो कि 4NM पर बेस है और ये एक जिनोक्स सैमसंग का खुद का प्रोसेसर है जिसका अंत्र तो इसको राता है 7,24,000 गेमिंग की बात करूँ तो दोस्तों आपे जैंग सिंग इंपेट मेडियम सेटिंग पर 40fps और BGMI 40fps भी आराम से आप कॉंटेंट का मज़ा उटा सकते हो लेकिन या पर हो सकता ये अभी नया चिपसेट है तो कुतना इतना अच्छक परोमेंस ने डिता या पर दो विरेंट ये स्मार्टफोन में आता है 8GB RAM 256GB internal stories के साथ में ये फोन आने वाला है 35,000 रुपे के नीचे और दोसर जो विरेंट आता है 12GB 256GB वो आने वाला है 45,000 रुपे के नीचे 5000 एमेज की बड़ी बेटरे मिलती है और इस पॉन में चार्जर नहीं आता स्रिप केबल अपनको देखने को मिल जाती है बुक्स में टाइप सी टू टाइप से वो 25 वाट के चार्जर को ये सपोर्ट करता है मल्टी मीडिय की बात करू तो दोस्तों आपे नेट फ्लिक्स और यूटूब पर HDR का कॉन्टेंट का मज़ा ले सकते हूँ साथ में आपे डॉल भी एटमर्ट स्पिकर आता है वो अपरेटिंग सिस्टम की बात करू तो वन यूई 6.1 पर आता है जो बेस है एंडरोड 14 पर और यह आपे सबसे मज़ेदार बात यह है कि चार साल के सोफ्ट्वेर अपडेट वह पास साल की सिकुरिटी अपडेट मिल जाते हैं इन डिस्प्ले फिंगर्पिंट सेंसर मिल जाता है फेस अनलोग आता है करेटिविटी की बात करूं तो 5G के ओल बैंट से आपे देखने को मिल जाते है डूल 4G वोल्टी आता है वाइफाई 6 आता है Bluetooth 5.3 आता है NFC का सपोर्ट आता है IP67 सर्टिफिकेशन आता 4K में 30fps वी वीडियो रिकोड कर सकते हो और 12 वी रिकोडिंग कर सकते हो 32 मेगाफिक्सल का सेल्फी केमरा आता है या से भी आप 4K में 30fps वी रिकोड कर सकते हो विट AI फिचर्स AI के All Features अपने को देखने को मिल जाते है जैसे आप ग्रुप में फोटो ले रहे हो और किसी चीज को आप रिमूव करना है तो AI के मदश से आप एक क्लिक पर आराम से उस चीज को रिमूव कर सकते हो यदि आप ग्रुप में फोटो ले रहे हो और किसी एक बंदे की आखे ब करना ना बोली क्योंकि मैं ऐसे ही इंट्रेस्टिंग वीडियो आपके लिए लाता रहता हूँ मिलता हूँ किसी नई वीडियो के साथ जब तक के लिए जैहिन